नमस्कार, स्वागत है आप सभी का astro tak में। मैं हूं आपके साथ Bhawna Sharma और बात होगी आज ग्रहण की। जी हाँ, दो हज़ार बीस कई सारे ग्रहण को लेकर के आया है, लेकिन हम बात करेंगे पाँच जून को पड़ने वाले ग्रहण के बारे में, जो कि पड़ेगा ज्येष्ठ मास की पूर्णिमा तिथि पर। इसके अलावा एक और ग्रहण पड़ने जा रहा है जो कि इक्कीस जून को पड़ेगा, सूर्य ग्रहण रहेगा और वो पड़ेगा आषाढ़ मास की अमावस्या तिथि पर। उसके बाद तीसरा ग्रहण पड़ेगा पाँच जुलाई को, जो कि आषाढ़ मास की पूर्णिमा तिथि पर पड़ेगा, जो कि फिर से चंद्र ग्रहण रहेगा। तो इतने कम समय में जब इतने ग्रहण पड़ते हैं तो उसका असर की हम बात करेंगे, क्या कुछ असर देश और दुनिया पर पड़ेगा, और ख़ास तौर पे बात करेंगे राशियों की। लेकिन उससे पहले बात कर लेते हैं पाँच जून को पड़ने वाला जो ग्रहण है, इसका जो उदय होगा मकर लग्न में उदय होगा। बृहस्पति और शनि जो हैं वो खासतौर पे लग्नस्थ रहेंगे, चंद्रमा वृश्चिक राशि में रहेगा और शनि जो है वो वक्रत्व की स्थिति में चल रहे हैं। तो खासतौर पे बात करी जाए राशियों के लिए तो वृषभ राशि, तुला राशि, स्कॉर्पियो यानी कि वृश्चिक राशि और साथ ही में मकर राशि वाले लोगों को इस समय पर ज़्यादा सावधानी, ज़्यादा एहतियात बरतने की ज़रूरत है। इस समय पर कोई भी इम्पोर्टेंट डिसीजन लेने की आप गलती मत कीजिएगा, कोई भी महत्वपूर्ण फैसला इस समय पर मत लीजिएगा, क्योंकि इस समय पर कन्फ्यूजन्स, डिस्ट्रैक्शंस बहुत ज़्यादा रहेंगी। खासतौर पे हम बात कर रहे थे पाँच जून को पड़ने वाला जो ग्रहण है, ये हालांकि भारत में दिखाई नहीं देगा, ये ऑस्ट्रेलिया में, यूरोप में, एशिया के कुछ हिस्सों में दिखाई देने वाला है, तो इसलिए सूतक काल भी यहाँ पर वैलिड नहीं रहेगा। तो बात करी जाए पूजा की, क्योंकि जब भी ग्रहण की बात आ जाती है तो ख़ास तौर पे हमारे शास्त्रों में, हमारे पुराणों में उसे स्पिरिचुअलिज्म से काफ़ी ज़्यादा जोड़ दिया जाता है और ख़ास तौर पे किसी एक देवी देवता से जोड़ दिया जाता है। तो इसीलिए भगवान शिव को कहा जाता है आदि योगी और भगवान शिव को चंद्रमौली कहा जाता है। तो इसीलिए भगवान शिव क्योंकि चंद्रमा को अपने मस्तक पर विराजमान करते हैं, तो इस दौरान उनके मंत्रों का जाप करना विशेष रहेगा। भगवान शिव की पूजा, और ख़ास तौर पे आप जानते ही हैं कि इस समय पर, इस समय की जो एक तरह की पेंडेमिक डिजीज़ इस पूरे विश्व में फैली हुई है, इस समय की स्थिति को अगर बेहतर करना चाहते हैं तो महामृत्युंजय मंत्र का जाप विशेष रहेगा। आप देखेंगे कि मंत्रों की जो एनर्जी होती है या मंत्रों की जो वाइब्रेशंस होती हैं वो बहुत पावरफुल होती हैं। नमः शिवाय का जाप किया जा सकता है, ओम नमः शिवाय का जाप किया जा सकता है, या फिर महामृत्युंजय मंत्र का जाप किया जा सकता है। इस समय पर हम बहरहाल दूसरी बात करें कि दूसरा जो ग्रहण पड़ेगा जो इक्कीस जून को पड़ेगा, उस समय पर वो इंडिया में दिखाई देगा और उस समय पर छः छः ग्रह वक्री वक्रत्व की स्थिति में रहेंगे। तो इसलिए जो कि स्थिति बहुत ज़्यादा शुभ नहीं है। खासतौर पे देखा जाएगा कि इतने कम ड्यूरेशन में जब इतने ग्रहण पड़ते हैं तो ये एक तरह की नेचुरल कैलामिटीज़ की तरफ इशारा करता है। एक ही पक्ष में आप देखेंगे सूर्य ग्रहण भी, चंद्र ग्रहण भी और फिर से चंद्र ग्रहण, तो इसलिए इस इस तरह की जो स्थिति बनेगी, ये कहीं पे आग का बहुत ज़्यादा बढ़ जाना, कहीं पे पानी का बहुत ज़्यादा बढ़ जाना, कहीं पर आप देख ही रहे थे अभी पीछे साइक्लोन्स की खबरें आ रही थी, पीछे तूफान की खबरें आ रही थी, इसके अलावा हमने अर्थक्वेक के झटके काफ़ी हद तक महसूस किए। तो इस तरह की जो नेचुरल कैलामिटीज़ जो हैं वो ज़रूर देखने को मिलेंगी। बात करी जाए ख़ास तौर पे इस समय के अंदर आपको कोशिश करनी चाहिए ज़्यादा से ज़्यादा मंत्रास की चांटिंग आप ज़रूर करें और जैसे मैंने कहा कि भगवान शिव की पूजा और ख़ास तौर पे महामृत्युंजय मंत्र का जाप इस समय पर आप लोग ज़रूर करें। ग्रहण के बाद आप लोग सफ़ेद चीज़ों का दान कर सकते हैं किसी भी नीडी पर्सन को, अगर कोई नहीं मिलता है क्योंकि इस समय पर लॉकडाउन की स्थिति भी है, तो इसीलिए आप किसी भी गौशाला में जा कर के आप लोग सतनाजा या फिर आप लोग गेहूं और बूरा को मिला करके इक्वल क्वांटिटीज़ में वो दान कर सकते हैं। इसके अलावा आप लोग किसी काव को, किसी डॉग को, जो स्ट्रे एनिमल्स होते हैं उनको आप लोग फीड ज़रूर कराइएगा। तो इसी के साथ आज के लिए फ़िलहाल इतना ही, दीजिए इजाज़त, जुड़े रहिए आप लोग astro tak के साथ।